हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक Ovabless टेबलेट के बारे में। इसको हम कब यूज़ करते हैं, इसको कितनी मात्रा में आपको लेना है और कितने टाइम तक आप इसको ले सकते हैं, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं और इसके क्या बेनिफिट होते हैं। ये एक मल्टी मिनरल और मल्टीविटामिन सप्लीमेंट होता है जो कि हम कई सारी डिजीज़ में यूज़ करते हैं। इसके बारे में मुझे कई लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि मैम इसको आ, हम कब यूज़ करते हैं, क्यों करते हैं, इसके बारे में हमको कुछ जानकारी दीजिए। तो हम जानते हैं कि Ovabless टेबलेट डॉक्टर आपको क्यों देते हैं। जैसे कि महिलाओं को कई सारी समस्याएं होती है, आ, ये मेल एंड फीमेल दोनों में हम यूज़ कर सकते हैं। ये कंडीशन पे डिपेंड करता है कि किसको देना है किसको नहीं देना है। तो जब भी आप ले तो डॉक्टर की सलाह से ही ले, इसको अपनी मर्जी से खरीद करके नहीं खाना है। जैसे कि हम बीमारियों के बारे में बात करते हैं कि कौन-कौन सी बीमारियों में हम इसको लेते हैं। ये एक हेल्थ सप्लीमेंट होता है तो इसको कोई भी ले सकते हैं। जैसे कि कई महिलाओं के पीरियड्स इनरेगुलर होते हैं, यानी कि पीरियड जल्दी आ जाते हैं या काफ़ी ढीले होके आते हैं, तो उस केस में भी डॉक्टर आपको इस मेडिसिन को लेने के लिए बोल सकते हैं। इसके बाद में कई महिलाओं को पीसीओएस की प्रॉब्लम होती है, जैसे कि पीसीओएस में पीरियड्स नहीं आते हैं, फेस पे पिंपल्स एक्नी होने लगते हैं, या फिर आपको अनवांटेड हेयर आ रहे हैं या पीसीओएस के पूरे सिम्टम्स आ रहे हैं, वेट गेन हो रहा है आपका, तब भी डॉक्टर आपको इसको लेने के लिए रिकमेंड कर सकते हैं। इसके बाद में जिन महिलाओं को इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो रही है, बच्चा ट्राई कर रहे हैं पर कंसीव नहीं हो रहा, या काफ़ी समय से आप प्रेगनेंसी प्लान तो कर रहे हैं पर बच्चा नहीं ठहर रहा, तो उस कंडीशन में भी यह हेल्थ सप्लीमेंट होता है, न्यूट्रिशन की कमी को पूरा करता है। कई लोगों को कुपोषण यानी कि न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, तो ऐसे में भी पेशेंट को बहुत वीकनेस लगती है, आ, काम वाम करने का मन नहीं होता है, तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर आपको इसको दे सकते हैं। जिन महिलाओं की हेयर फॉल की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, चेहरे पे काफ़ी डलनेस आ गई है, या फिर पीसीओडी पीसीओएस की प्रॉब्लम महिलाओं को ज़्यादा है, पीरियड्स इनरेगुलर है, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, तो ऐसे केसेस में मेनली हम फीमेल में इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं। और जिन महिलाओं को ओवुलेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी कि ओवुलेशन नहीं हो रहा, एग की क्वालिटी अच्छी नहीं है, अंडा नहीं निकल रहा है, तब भी डॉक्टर एग की क्वालिटी बढ़ाने के लिए, ओवुलेशन करने के लिए भी इसको दे सकते हैं। मेरे एक व्यूअर ने मुझसे पूछा था कि मैम लेट्रोजोल और Ovabless दोनों को हम साथ में ले सकते हैं? तो हाँ, आप दोनों को साथ में ले सकते हैं, दोनों का वर्क अलग-अलग है।
लेट्रोजोल टैबलेट पे भी मेरा डिटेल में वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर के देख सकते हैं कि लेट्रोजोल किस काम में यूज़ की जाती है। बाकी डॉक्टर ने अगर आपको दी है तो आप दोनों को एक साथ यूज़ कर सकते हैं। जब भी लेते तो कम से कम थर्टी मिनट का गैप देना है, एक साथ दोनों को नहीं लेना है। Ovabless की अगर हम मात्रा की बात करें तो हर पेशेंट की कंडीशन अलग अलग रहती है। बाकी अगर हम नॉर्मल डोज देखें तो एक टेबलेट पर डे लेना सफिशिएंट होता है पेशेंट के लिए, और वो आप कभी भी ले सकते हो दिन में एक बार, पर खाने के बाद में ही लेना है। और आप इसको कंटिन्यू एक महीने, दो महीने, तीन महीने तक आप लगातार भी इसको ले सकते हैं। इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। अब हम देखें कि इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं। तो Ovabless टेबलेट जब भी आप लेते हैं तो इसके बाद में आ, वैसे तो कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, पर लेने के बाद में अगर आपकी बॉडी में कोई चेंजेस आता है या आपको अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा है, जैसे कि चिड़चिड़ापन हो रहा, मतली जैसा आ, मन हो रहा है, या बॉडी में थोड़ी बहुत सूजन आ गई है, या सिर दर्द हो रहा है, तो आप या फिर भूख में थोड़ी कमी आ गई है तो आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। इसके लिए जो भी आपका डॉक्टर इसके साथ में और कुछ सप्लीमेंट अगर आपको देते हैं तो आप वो ले सकते हैं। अगर डॉक्टर को लग रहा है कि ये टेबलेट आपको सूट नहीं हो रही तो डॉक्टर आपको बीच में बंद करने के लिए भी इसको बोल सकते हैं। पर अगर आप पर डे लेंगे तो आपको हैबिट में आ जाएगी, फिर ऐसी कोई समस्या नहीं होगी। शुरू शुरू में थोड़ा सा पेशेंट को लग सकता है, पर अधिकतर पेशेंट को कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। Ovabless टेबलेट जो कि आपको इस तरह की दिखाई देती है, इसमें आपको मल्टी विटामिन मल्टीविटामिन में जैसे कि आपको vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve, vitamin C, E, इतने सारे आपको मल्टीविटामिन मिल जाते हैं। उसके बाद में आपको इसमें मिनरल्स भी होते हैं, जैसे कि एलिमेंटल कॉपर होता है, आयरन, मैग्नीशियम, सेलेनियम होता है, जिंक और आयोडीन भी इसमें होता है, ग्रीन टी होती है, और उसके बाद में इनोसिटल भी इसमें पाया जाता है। तो आप इसको ले सकते हैं, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है पेशेंट को। इसके बाद में इसमें एक पत्ते में टेन टैबलेट्स होती है, जो कि अगर आप एक स्ट्रिप लेते हैं तो वो आपको दस दिन तक चल जाती है। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर पाई हूँ कि आपको इस टैबलेट को कब कब कौन कौन सी बीमारियों में डॉक्टर आपको दे सकते हैं। धन्यवाद।